हेलो फ्रेंट्स बेलकम टू राल सुस्वांदिय अकेडमी देखिए के पीएस पी आइटी की जो अंसर की आया चुकी है उसके साफसे सभी स्ट्वेटर ने अपने अंसर चेक कर लिए कोशन कितने उनके सही बनना है अपने जो के पीएस पी आइटी की कटॉप कितनी रह सकती है है कि उसका अने आपको बता दिया जो देखिए अबने की सभावना अगर आपने वीडियो ने देखा है इस्टुएंटों के कम मार्क्स बनने हैं वो डीमोटिवेट हो रहे हैं लेकिन उन्हें डीमोटिवेट होने की जरूरत नहीं है क्योंकि जिनके कम मार्क्स हैं बानके चलिए कि हम यहाँ पर आपको एक एक एक्जाम्पल के दुरू समझाएंगे कि आपके जो interview और demo उसका बहुत बड़ा रॉल है अगर किसी student के कम marks से भी बनने है तो वो जिसके student के अधिक marks है उसे पचाड करें एक seat को अपने नाम कर सकता है तो इसमें हम एक जांबल के दुरू आपको समझाएंगे आप वीडियो को अंतर तक देखें जिससे के आपको जो second stage है एस exam की जो कि इसमें demo प्लस interview होना है उसका कितना बड़ा रॉल है वो आपको बिलकुली एक to the point समझ में आएगा चली तो देखते हैं फिर देखें पहला point जो कि हमने cutoff के बारे उसको बता दिया जो के demo और interview के तोर पर होना है देखें इस जो test होना है second stage का उस test का नाम है आपका professional competency test यह 60 marks का होना है और इसमें आपका इसे दो पार्टों में divide किया गया है KBS द्वारा एक तो आपका demo teaching जो कि 30 marks की होनी है और दूसरा आपका interview जो कि 30 marks का होना है तो इस प्रकार दोनों को मिला के कितने marks का बना है आपका 60 marks का बनता है देखें जो final merit बनेगी उसके बार ही बता देते हैं किस प्रकार बनेगी जो आपका final merit है उसमें बेटेज रहना है वो रिटिन का तो 70 और जो आपका PCT टेस्ट जो सॉटर बोल दी है आपने जो कि demo प्लस इंट्रिव्यू उसका कितना बाट आना है 30 रेशियो रहना है यानि 70 रेशियो 30 इस प्रकार आपकी final merit बनके तैयार होगी यह आपका बेटेज है देखिए जो पहले होता था जो पुरानी बर्तियां के भी इस द्वारा हुई है पहले तो उसमें 85 और 15 का बेटेज रहता था लेकिन यहां पर जो बेटेज है इसका रेशियो 70 रेशियो 30 है यानि कहरे का मतलब है जो इंट्रिव्यू है और प्लस डेमो टीचि है जिससे के आपको किलियर हो जाए बिलकुल इसका फंडा क्या है इंट्रिव्यू प्लस डेमो का किस प्रकार आपको यह प्रवावित करेगा कम मार्क्स वाला भी कैसे सलेक्शन ले सकता है देखिए फ्रस्ट इस्ट्वेंट अमने ऐसा लिया जिसके रेटिन में 125 मार्क्स है सेकंड इस्ट्वेंट ऐसा लिया जिसके 130 मार्क्स है थर्ड इस्ट्वेंट हमने ऐसा लिया जिसके 140 मार्क्स है और फोर्थ इस्ट्वेंट हमने ऐसा लिया जिसके 150 मार्क्स है देखिए 125 मार्क्स उसके किदने में से 180 में से रेशियो कितना लेना है 70 का रेशियो लेना ह तो यह कितना बनेगा 50.55 marks बनेगा जिसके 140 है उसका कितना बनेगा 140 डिबाइडवे 110 इसका बनेगा 54.44 marks अच्छा जिसके 150 marks है उसका कितना बनेगा 58.33 marks बनके तयार होगा चलिए अब इन्हीं स्ट्यूएंटों की हम बात करते हैं अगर वो इस्ट्यूएंट ही हमने माल लिए आपका सम्झाने के लिए सब्सक्राइब यह एक्सवा चले कि देगे इसमें आनके चले कि 125 वाला स्ट्यूएंट है जिसके रेटीन में 125 मार्क्स आये हैं वह आपका डेमो प्लस इंट्रेव्यूं में अठ्ठामन मार्क्स लाता है कितने मैं से साट मैं से सैकिन्ड इस्ट्यूएंट जिसके 130 मार्क्स वह आपका डेमो प्लेस इंट्रिव्य में मार्क्स लाता है 55 माल लिया हमने जिससे कि आपके कि लिए समझ में आ सके किस प्रकार कम मार्क्स बाला भी इस्ट्यूएंट सेलेक्शन ले सकता है आपको अभी निरास होने की आप सकता नहीं है अच्छा देखें तीसरा जो के इंट्रिव्य प्लस डेमो में लाता है और जो 150 मार्क्स थे उसके कितने मार्क्स माने हमने 40 लेके आता है वो मार्क्स डेमो प्लस इंट्रिव्य में तो देखें जो इस्ट्यूएंट जिसके 125 मार्क्स थे और उसके डेमो प्लस इंट्रिव्य में अठ्ठामन मार्क्स च्छालीस मार्क्स प्राप्त हो जिसके 140 रीटेन में थे उसका कितना प्राप्त होगा 22.5 उसे मिलेंगे यह यह निश्ट हाप हो जाएंगे जो परसंट लेना है अच्छा जिसके रैतिन वे 150 थे उसके मान के चले उसके डेमो प्लेस इंट्रिवी में 40 मार्क्स आए तो उसका कितना मने का 40 डिवाइड वाइड वाइड इंटू 30 यानि 20 मार्क्स चलिए अब चारह स्ट्वेंटों का टोटल देखते हैं कि फाइनल मेरेट कैसे बनेगी कितने कितने मार्कस बन सकते हैं और किस प्र आनी से मार्क्स किसी को मिलेंगे नहीं तो इस प्रकार आप निश्चंत रहें कि जो करेप्शन वालें उन्हें डेमो प्लेस इंट्रिवी देना होगा चलिए देखते हैं क्योंकि उसमें तो अब कुछ हो नहीं सकता है लेकिन वह इंट्रिवी और डेमो होना है उसमें उनक इस प्रकार कितने मार्क्स बनेंगे 48.61 पहले स्टुएंट की बात हो रही है जिसके 125 है प्लस 39 यानि कितने मार्क्स बनेंगे 77.61 जिसके 125 रिटिन में थे 27.5 और 50.55 जोड़े तो उसका इसकोर कितना बनके तयार होगा 78.05 और इसका कितना 125 बाले का 77.67 चलिए आगे देखते हैं जो 140 मार्क्स बाला जो तीसरा स्टुएंट था उसके रिटिन में कितने मैंfahr 24.44 और उसका क्योंकि वह 45 मार्क्स लाइब किसमें लैंदर्वी इंटरिविवे तो उसमें कितने बने थे आपके 22.5 तो हम 22.5 और चण पावज और ओज़ेंन कितने मार्क सबादा की रिटिन में मार्क्स कितने थे उसके 150 हमने उसका रेशियो निकाला था सेविंटी रेशियो कितना बना था 58.33 अच्छा डेमो में कितना लाया वो 40 मार्क्स तो कितना बना था 20 और 58.33 और 20 कोम जोडते हैं तो यह टोटल बंदा आपका आपके सेविंटी एट बॉइंट के मार्क्स सा निकाले । यह दूसरा ए स्ट्यूएंट यह तीशरा ए ந और यह इसके मार्क्स ते 125 रिटेन में इसके मार्क्स ते 130 रिटेन में और इसके मार्क्स ते 140 रिटेन में और इसके मार्क्स ते 150 रिटेन में अब इनका मार्क्स देखोगे तो देख इसके 77.6 बना है 78.05 है और इसके 77.5 है और इसका 78.33 है इसमें आप देख सकते हैं कि 140 वाले का 77.5 बनना है जब कि 130 वाले का 78.05 बनना है कहने का मतलब ए 140 वाले का सलेक्षन नहीं हुआ 130 वाले का सलेक्षन हो गया है ऐसे आप देख इसके बनने 77.61 किसके जिसके 125 मार्क्स हैं और 140 वाले के कितने बनने 77.5 के सम्धिक और जब किसका बनना है 77.61 यानि 140 वाले के सलेक्षन नहीं हुआ 125 वाले के सलेक्षन हो गया है 150 वाले की बात कर लेते हैं इसका इसकोर बनना था 78.33 और 130 वाले का इसकोर बनना था 78.05 यानि 0.28 का अंतर रहता है 150 130 वाले में भी कहने का मतलब यह है यह दे कि जिसके आई-सकोर है उसे डिमोटिवेट करने का कोई मकसद नहीं है यहाँ पर किवल आपको समझाना है आई-सकोर बाले का जरूरी नहीं है कि इतना कम मार्क सी वो डेमो प्लेस इंटर्वीव में लाएं हो सकता है इसके और बड़ी आए तो तो आप सलाई यह दी जाती है आप अपनी तैयारी आप अंद्स का अंदाजा हो जाएगा अनुमानित कट अफ उसे की रेंजमें रहने की सम्भावना है और डेमो प्लस इंटर्विव के लिए अपनी तयारी बना रखने के लिए आप अमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले इंटर्विव की बैतरीन तयारी कराई जाएगी धन्यबाद सब्सक्षाल के लिएा है और listen वाल है।